हम हिंदुओं को एकादसी का ब्रत करना चाहिए एकादसी का ब्रत कैसे करना चाहिए क्या पध्धती है सुनिए ओम स्री विश्णुवे नमा जै स्री राध्य कृष्णा मित्रो स्वागत है आपको अपने है चैनल भक्ति तेरी आचल में बोलिए स्री लक्ष्मी नरायन भगवान की जै बोलिए स्री राध्य कृष्ण भगवान की जै भगवान स्री लक्ष्मी नरायन जी की किरपा आप पर और आपके परिबार पर सदा और सर्वदा बनी रहे हिंदु धर में एकादसी तिथी का बड़ा ही विशेस महत माना जाता है असालमास के किरिशन फक्ष की एकादसी को योगनी एकादसी कहा जाता है योगनी का आर्थ होता है जिसने इंद्रियों को बस में कर लिया हो योगनी एकादसी का ब्रत रखने और इसकी कथा को सुनने से मनुस की सभी मनोकामनाय पुर्ण होती है बर्स 2023 में योगनी एकादसी का ब्रत 14 जून दिन बुध बार को रखा जाएगा आज की इस वीडियो में हम आपको योगनी एकादसी की ब्रत विधी सुम मुहरत एकादसी तिथी कब से कब तक और अगले दिन ब्रत का पारण कितने बजे से करें तो वीडियो सुरू होने से पहले आप सभी से निविदन है कि अगर आप भी भगवान स्री कृष्ण जी के भक्त हैं तो इस चैनल को सस्क्राइब अवस करें और कॉमेंट में जैस स्री राधे कृष्णा जरूर से लिखें योगनी एकादसी के दिन असनान आदिस से सुध होकर ब्रत का संकल्प कर लेना चाहिए और एकादसी के एक दिन पहले यानि दस्मी के दिन से ही साब्दिक भोजन घरन करना चाहिए इसके पस्चात एकादसी के दिन भगवान विश्णू जी को फल फूल दुद पंचा अम करना चाहिए और ब्रहामन को भोजन आदी कराना चाहिए दच्छना देकर ब्रहामन को विदा करने के बाद भोजन गरहन करना चाहिए और एकादसी के दिन गाय को हारा चारा अवस खिलाना चाहिए इस परकार से विधी विधान से योगनी एकादसी का ब्रत करने वाले मनुस उसकी सभी मनुकामनाया पुर्ण होती है इसमें कोई भी संकार नहीं है एकादसी के दिन तुलसी दल नहीं तोड़नी चाहिए एकादसी के दिन बाल नाखुन आदी नहीं काटना चाहिए ऐसा करने से धन की हानी होती है योगनी एकादसी के दिन पीपल की पूजा की बड़ी ही विशेस महमा है पीपल के तने में जल अर्पित करे और संध्या को घी का दिपक अवस जलाएं इस दिन भूमी पर सेयन करने से विशेस पूर्ण फल की प्राप्ति होती है रात्री को भगवान विश्नु की परतिमा के समिप ही भूमी पर सेयन करना चाहिए आईए अब कासी के पंचांग के नुसार जान लेते हैं कि योगनी एकादसी कब से प्रारम होगी योगनी एकादसी की तिथी प्रारम होगी 13 जुन को सुबह 9 बचकर 28 मिनट से और एकादसी तिथी समाप्त होगी 14 जुन को सुबह 8 बचकर 48 मिनट पर तो युद्या तिथी के नुसार सुर उदे का समय एकादसी तिथी 14 जुन को होने के कारण योगनी एकादसी का ब्रत 14 जुन को ही रखना सास्तर नुसार सर्बोत्तम रहेगा योगनी एकादसी के ब्रत का पारन यानी ब्रत खोला जाएगा 15 जून को ब्रत खोलने का सुब समय होगा सुबह 5 बचकर 7 मिनट से लेकर सुबह 7 बचकर 52 मिनट के मधमे आप सभी को योगनी एकादसी ब्रत की धेर सारी सुब कामना है अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें राधे राधे मित्रो